नमस्कार श्रोता मित्रों, रश्मि की दुनिया में आपका स्वागत है। निर्मल वर्मा की परिंदे एक प्रसिद्ध कहानी है। इसकी कथावस्तु कहानी के केंद्रीय चरित्र लतिका के इर्द गिर्द घूमती है। कहानी की शुरुआत वार्डन लतिका के हॉस्टल में चेकिंग राउंड लगाने से होती है। रात के समय हॉस्टल की लड़कियाँ काफ़ी शोर शराबा करती है, इसलिए लतिका ने एक कमरे के पास जाकर दरवाज़ा खटखटाया। यह सुधा नामक छात्रा का कमरा है और वह शायद सबसे लोकप्रिय छात्रा है, इसीलिए उसी के कमरे में जमघट लगता है। कमरे का दरवाज़ा खुलते ही लतिका ने देखा कि कमरे में अंधेरा है। उसके पूछने पर सुधा ने बताया कि लैंप का तेल खत्म हो गया है और करीमुद्दीन से कहने पर भी उन्होंने लाकर नहीं दिया है। फिर लतिका कहती है कि तुम हंगामा क्यों कर रहे हो? इस पर जवाब मिलता है कि कल से स्कूल में सर्दियों की छुट्टियाँ लग रही है, इसीलिए हमने हेमंती के गाने का प्रोग्राम रखा है, आप भी शामिल हो सकती हैं। लतिका को लगा कि उसने यहाँ आकर छात्राओं के आनंद में बाधा डाल दी। उसने विषय को बदलते हुए कहा कि सभी लोग घर जाओगे या मेरे साथ स्नोफॉल देखने कोई नहीं रुकेगा? इस सवाल के बदले में लड़कियों ने लतिका से सवाल किया कि मैडम, क्या आप छुट्टियों में घर नहीं जा रहे हैं? इस सवाल का लतिका के पास एक जवाब था जो वह हर साल से देती आ रही है। वह यह है कि आई लव द स्नोफॉल. यही वह सवाल है जो संपूर्ण कहानी में लतिका का पीछा करता है और उसके जीवन की त्रासदी को प्रस्तुत करता है। लतिका लड़कियों को गुड नाइट कहकर कमरे से बाहर निकलती है और अपनी भीतरी दुनिया में खो जाती है। उसे तो याद ही नहीं रहा कि कल से छुट्टियाँ हो रही है। ऐसे में सीढ़ियों की बातचीत ने स्वर ने उसका ध्यान तोड़ दिया। सीढ़ियाँ चढ़ते हुए डॉक्टर मुखर्जी और ह्यूबर्ट ऊपर आ रहे हैं।
दरअसल वे दोनों मिस लतिका को निमंत्रण देने आए हैं। आज डॉक्टर मुखर्जी के कमरे में एक छोटा सा कॉन्सर्ट रखा है, जिसमें मिस्टर ह्यूबर्ट कंपोजिशन बनाएँगे। मिस्टर ह्यूबर्ट कंपोजिशन बजाएँगे और फिर क्रीम कॉफ़ी पी जाएगी। लतिका को न चाहते हुए भी उनके प्रोग्राम में शामिल होना पड़ा। यहाँ भी डॉक्टर मुखर्जी पूछते हैं कि मिस लतिका, आप इस साल भी छुट्टियों में यहीं रहेंगी? वह तो अच्छा होता है कि लतिका के कुछ कहने से पहले ही ह्यूबर्ट की उंगलियों से पियानो बज उठता है। लतिका कुर्सी पर बैठकर बोर होने लगती है। वह सोचने लगती है कि क्या वह बूढ़ी होती जा रही है प्रिंसिपल वुड की तरह। ऐसे में ह्यूबर्ट द्वारा भेजा हुआ प्रेम पत्र उसे याद आया और सुकून मिला कि उसकी उम्र अभी ढल नहीं गई है। दूसरे ही पल उसके मानस पटल पर एक स्मृति उभरी, जिसमें वह किसी को भी चाह नहीं सकेगी। आगे जब डॉक्टर ने ह्यूबर्ट को लतिका और गिरीश नेगी का प्रसंग सुनाया, तब ह्यूबर्ट को अपने प्रेम पत्र पर अपराध बोध हुआ और वह पियानो बजाना छोड़कर अपने कमरे में चला गया। कहानी के दूसरे दृश्य में चैपल के प्रेयर हॉल का चित्रण है, जिसमें Father Almond Sermon of the Mount पढ़ रहे हैं। पीछे के बेंचों पर लड़कियाँ प्रार्थना की मुद्रा में बैठी है, लेकिन खुसर फुसर कर रही है। वुड बुदबुदा रही है और डॉक्टर जमाई ले रहा है। फादर एलमंड की वेशभूषा देखकर लतिका के मन में गुदगुदी हो रही है। सर्विस के समाप्त होने से पूर्व मिस वुड ने ऑर्डर पढ़कर सुनाया। बारिश होने की आशंका से आज के कार्यक्रम में कुछ आवश्यक परिवर्तन करने पड़े हैं। पिकनिक के लिए झूला देवी के मंदिर जाना संभव नहीं हो सकेगा, इसलिए स्कूल से कुछ दूर मिडोज में ही सब लड़कियाँ नाश्ते के बाद जमा होंगी। सब लड़कियों को दोपहर का लंच हॉस्टल किचन से ही ले जाना होगा।
केवल शाम की चाय मिडोज में बनेगी। इसके बाद लतिका और ह्यूबर्ट के बीच बातचीत होती है। लतिका ह्यूबर्ट से पूछती है कि आप दिल्ली जा रहे हो? उसके स्वर में दूरी का भाव उभरता है। ह्यूबर्ट लतिका से कहते हैं कि आप छुट्टियों में कहीं घूमने क्यों नहीं जाती? सर्दियों में यहाँ सब वीरान हो जाता है। लतिका बताती है कि पहले साल कुछ अकेलापन लगा था, किंतु अब आदत हो चुकी है। क्रिसमस से एक रात पहले क्लब में डांस होता है, लॉटरी डाली जाती है और रात को देर तक नाच गाना होता रहता है। नए साल के दिन कुमाऊं रेजिमेंट की ओर से परेड ग्राउंड में कार्निवल किया जाता है। बर्फ पर स्केटिंग होती है। रंग बिरंगे गुब्बारों के नीचे फौजी बैंड बजता है। फौजी अफसर फैंसी ड्रेस में भाग लेते हैं। हर साल ऐसा ही होता है मिस्टर ह्यूबर्ट। फिर कुछ दिनों बाद विंटर स्पोर्ट्स के लिए अंग्रेज टूरिस्ट आते हैं। हर साल मैं उनसे परिचित होती हूँ। वापस लौटते हुए वे हमेशा वादा करते हैं कि अगले साल भी आएँगे, पर मैं जानती हूँ कि वे नहीं आएँगे। वे भी जानते हैं कि वे नहीं आएँगे, फिर भी हमारी दोस्ती में कोई अंतर नहीं पड़ता। फिर फिर कुछ दिनों बाद पहाड़ों पर बर्फ़ पिघलने लगती है, छुट्टियाँ खत्म होने लगती है। आप सब लोग अपने अपने घरों से वापस लौट आते हैं और मिस्टर ह्यूबर्ट पता भी नहीं चलता कि छुट्टियाँ कब शुरू हुई थी, कब ख़त्म हो गई। इसके बाद मिस्टर ह्यूबर्ट अपने द्वारा भेजे गए प्रेम पत्र के लिए लतिका से माफ़ी मांगते हैं, लेकिन लतिका को यह गैर ज़रूरी लगता है। कथावस्तु के उत्तरार्ध में सभी पिकनिक के मिडोज निकलते हैं। मिडोज यह एक छोटा सा द्वीप है, जिसके लिए जंगलों का रास्ता पार करना पड़ता है। मिडोज के को बीच में काटता हुआ टेढ़ा मेढ़ा बरसाती नाला बहता है।
जो दूर से धूप में चमकता हुआ सफ़ेद रिबन सा दिखाई देता है। यहीं पर काठ के तख्तों का बना हुआ टूटा सा पुल है, जिस पर लड़कियाँ हिचकोले खाते हुए चल रही हैं। इसके बाद डॉक्टर मुखर्जी और प्रिंसिपल वुड के बीच वार्तालाप होता है, जिसमें डॉक्टर की जीवन के प्रति लापरवाही दिखाई देती है। लंच समाप्त हो जाता है। लड़कियों के छोटे छोटे दल मीडोज में बिखर जाते हैं। ऊँची क्लास की कुछ लड़कियाँ चाय का पानी गर्म करने के लिए पेड़ों पर चढ़कर सूखी टहनियाँ तोड़ रही हैं। लतिका हॉस्टल की लड़की जूली को बुलाती है और उसे लिफाफे के बारे में पूछती है। जूली अपना बचाव करने के लिए जाती है, लेकिन लतिका अपने पहले प्रेम अनुभव के बारे में सोचने लगती है। इसी देवदार वृक्ष के नीचे गिरीश के साथ उसे प्रेम का अनुभव मिला था। उसे लगता है कि जूली का भी यह प्रथम प्रेम परिचय होगा, जिसे हर लड़की बड़े चाव से अपने अंदर संभाल कर रखती है। इसीलिए कहानी के अंत में लतिका जूली के कमरे में जाती है और सोती हुई जूली के तकिए के नीचे उसका लिफाफा रख देती है। कथावस्तु यहीं पर समाप्त होती है। धन्यवाद श्रोता मित्रों, मिलते हैं अगले एक वीडियो में। और हाँ, आपको अच्छा लगे तो मेरा चैनल लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।